बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, welcome to smiley food और मैं हूं nahid। आज हम बनाएंगे आलू के naye pakore। सिर्फ तीन आलू से ढेर सारे पकोड़े तैयार होते हैं। हमने इसमें कुछ ऐसी चीज़ें शामिल की है जिससे ये पकोड़े टेस्टी तो बनते ही है, साथ ही में बहुत जल्दी बनकर तैयार होते हैं। तो चलिए IftarSpecial नए और Crispy pakode किस तरह बनाती हूँ देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने लिए पकोड़े बनाने के लिए तीन बड़े साइज़ के आलू। इसे मैंने अच्छे से धो ली हूँ, इसका छिलका निकाल लेंगे पहले। तीनों आलू के छिलके निकाल लिए हैं। अब इस तरह का ग्रेटर ले लिया है और जो मीडियम साइज़ का है उसमें हमें क्रश करना है। तो आपके पास कोई भी क्रशर हो उससे आप मीडियम साइज़ का इस तरह से बारीक क्रश कर लें। ये देखिए सभी आलू को इस तरह से क्रश कर लेना है हमें। तीनों आलू को देखिए इस तरह से क्रश कर ली हूँ। अब इसमें पानी डालकर हम दो बार इसे अच्छी तरह से धो लेना है, क्योंकि आलू में जो स्टार्च होता है उसे हमें अच्छी तरह से निकाल लेना है। तो आप चाहे तो इस तरह से देखिए कोई भी जाली वाला बर्तन लेकर सभी आलू को इस तरह से निकाल कर दो बार अच्छी तरह से धो लीजिए। तो मैं इसे अच्छे से धो लेती हूँ। आलू को मैंने दो बार साफ़ पानी से अच्छे से धो ली हूँ और जाली वाले बर्तन में रखकर इसका सारा पानी मैंने हाथों से निचोड़ ली हूँ। इसे एक बर्तन में डाल देते हैं हम। ये कच्चे आलू के पकोड़े बना रहे हैं हम, इसीलिए इसे धोकर इसका स्टार्च सारा निकालना बहुत ज़रूरी है ताकि हमारे पकोड़े बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बने। अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे हम। तीन हरी मिर्च है बारीक कटी हुई, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल दें। एक चम्मच है कुटी हुई लाल मिर्च, कुटी हुई मिर्च नहीं है तो आप लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हो। आधा चम्मच है ज़ीरा। यहाँ पर मैंने दो इंच अदरक ली थी और इसे बारीक बारीक टुकड़े में काट ली हूँ। आप चाहे तो कूट कर भी अदरक ले सकते हो। इस तरह से अदरक को बारीक काट कर लेते तो पकोड़े में टेस्ट बहुत अच्छा आता है और तीखापन भी बहुत अच्छा लगता है। अब यहाँ पर डालेंगे हम एक चम्मच लहसुन का पेस्ट, नमक डालेंगे टेस्ट के मुताबिक और बारीक कटा हुआ हरा धनिया है दो चम्मच। अब यहाँ पर मैंने एक कप maida ली हूँ, मैदे को छान कर ले ली हूँ। ज़रूरत के हिसाब से ही हमें थोड़ा-थोड़ा maida डालना है इसमें। थोड़ा सा ही मैं इसमें maida डालती हूँ और ज़रूरत पड़ेगी तो डालूँगी। और अब यहाँ पर ली हूँ मैंने पकोड़े को क्रिस्पी बनाने के लिए कॉर्नफ्लोर, तो दो चम्मच भर के मैं कॉर्नफ्लोर डाल रही हूँ। बहुत ज़्यादा हमें आटे भी नहीं डालना है। अब हल्के हाथों से सभी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं हम। आलू के अंदर हमने नमक डाला है जिसकी वजह से पानी निकलता है आलू में से, तो पहले अच्छे से मिक्स कर लेना है।
मसाले आप अपने हिसाब से इसमें थोड़े बढ़ा भी सकते हो। इसमें हमने बहुत ही कम मसाले लिए, फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह बारीक कटी हुई अदरक और ज़ीरे की वजह से बहुत अच्छा ये पकोड़े में फ्लेवर आता है। ये देखिए मैंने पानी बिल्कुल भी नहीं डाली हूँ अभी, फिर भी आलू में से पानी निकलता है नमक डालने के बाद। तो बाइंडिंग के हिसाब से इसमें हम थोड़ा थोड़ा maida डालते जाएंगे। एक साथ पूरा maida बिल्कुल भी नहीं डालना है हमें, वरना अंदर से maida maida कच्चा लगेगा खाते टाइम पर। तो थोड़ा सा ही डालना है बाइंडिंग के हिसाब से। तो थोड़ा थोड़ा करके maida इसमें डालते जाना है और मैंने इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डाली हूँ, फिर भी देख सकते हो आप कि नमक डालने की वजह से आलू में से पानी निकलता है, तो उसी में अच्छे से बाइंडिंग हो जाती है। तो इस तरह से पकोड़े का शेप बनाकर देखना है हमें, तो पता चल जाएगा कि पकोड़े का आटा हमारा बराबर है कि नहीं। ये देखिए इस तरह से पकोड़े का शेप आसानी से बन रहा है। इस टाइम पर मैं टेस्ट करके देख लेती हूँ। मुझे इसमें मिर्ची कम लग रही है तो मैं इसमें एक छोटा चम्मच कुटी मिर्च और डाल रही हूँ। तो आप मिर्च और नमक इस टाइम पर चेक कर सकते हो। और इसे इस तरह से मिक्स करने के बाद रखना नहीं है, फ़ौरन ही इसके पकोड़े बना लेना है, वरना आलू में से पानी निकलने लगता है। तो अभी यहाँ पर हमारा पकोड़े का बैटर तैयार हो चुका है और मैंने देखिए एक कप maida ली थी, उसमें से आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने maida डाली हूँ और दो चम्मच मैंने सिर्फ कॉर्नफ्लोर डाली हूँ। और ये देखिए बैटर हमारा कुछ इस तरह का है। तो चलिए अब इसके फटाफट से हम पकोड़े फ्राई कर लेते हैं। पकोड़े को फ्राई करने के लिए तेल को अच्छे से गर्म कर लेना है और देख सकते हो ये बैटर इस तरह का है हमारा, देखिए पानी डाले बिना का। तो अगर आपको लगे कि बहुत ज़्यादा ढीला है तो थोड़ा सा आप maida इसमें डाल सकते हो, लेकिन यहाँ पर बहुत परफेक्ट हमारा आटा तैयार हुआ है। तो चलिए अब इसके पकोड़े बना लेते हैं। तो इस तरह से उठाते हुए हल्के हाथों से इसे डालते जाना है मैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें ना ही सोडा वगैरह डाला है हमने, फिर भी माशाल्लाह ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे बनते हैं, अंदर से सॉफ्ट बनते हैं। तो तेल गर्म हो जाए उसके बाद आपने पकौड़ों को डालते जाना है। आप छोटे बड़े अपने हिसाब से बना सकते हो। आज बिल्कुल ही नए तरीके से मैं आपको ये पकोड़े बनाना बता रही हूँ। बहुत ही आसानी से और झटपट बनकर तैयार हो जाते हैं और बहुत ही कम मसालों से मैं ये बना रही हूँ। तो यहाँ पर थोड़े पकोड़े डाल दिए मैंने। एक से दो मिनट इसे ऐसे ही फ्राई होने देते हैं, उसके बाद हम इसे पलटेंगे।
तो यहाँ पर अब इसे हम पलट लेते हैं। तो इसका थोड़ा शेप बन जाए, उसके बाद ये हमें पलटना है। ये कच्चे आलू के पकोड़े होने की वजह से आपस में थोड़े चिपकने भी लगे तो कोई बात नहीं। ये जब अच्छे से फ्राई हो जाते हैं तो आपे आप एक एक छुट्टे होने लगते हैं। ये देखिए, अब इसे चलाते हुए अच्छे से हम गोल्डन होने तक फ्राई कर लेते हैं मीडियम फ्लेम पर। ये देखिए, तो यहाँ पर देखिए ये पकोड़े अच्छे से गोल्डन हो गए हैं, इसे हम निकाल लेते हैं। और माशाल्लाह देखिए कलर देख सकते हो आप कि कितना प्यारा आया है और ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। टेक्सचर देख सकते हो आप इसका, तो देखिए कितने ज़्यादा क्रिस्पी दिख रहे हैं और तेल भी बहुत ही कम जाता है इसमें। ये देखिए इसकी आवाज़ सुनिए, मैं सुनाती हूँ। तो इसे निकाल लेती हूँ मैं। ये देखिए टेक्सचर देखकर ही आपको पता चल रहा होगा कि कितने ज़्यादा ऊपर से क्रिस्पी बने। इसकी आवाज़ भी सुनिए और मैं तोड़कर भी दिखा देती हूँ कि maida पूरी तरह से अंदर तक पक चुका है और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है ये। ये देखिए गर्मा गर्म धुएंदार ये आलू के पकोड़े खाने में बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। ये देखिए maida पूरी तरह से पक चुका है और बहुत ही फटाफट बनकर तैयार हो जाते हैं। इसे बनाने में देर भी नहीं लगती है। तो इसी तरह से बाकी सारे पकोड़े हम बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो इस इफ्तारी में आप इस आलू के पकोड़े को ज़रूर बनाइए, क्योंकि आलू तो सभी के घर में होते हैं और ये झटपट बनकर तैयार हो जाते हैं। आपने इसका जो बैटर तैयार करें पकोड़े का, तो इसे रखना नहीं है, डायरेक्ट ही फ्राई कर लेना है। और देखिए कितने बड़े साइज़ के मैंने ये पकोड़े बनाई हूँ। तो गर्मा गर्म ये पकोड़ों को हम डिश आउट कर लेते हैं। माशाल्लाह देखिए कितने ज़्यादा क्रिस्पी लग रहे हैं। और ऐसे तो हम लोग पकोड़े बेसन से यानी चने के आटे से बनाते हैं, लेकिन ये पकोड़े हमने मैदे से बनाए हैं, वो भी सिर्फ आधा कप मैदे से बनाए हैं और ये बहुत ही ज़्यादा पकोड़े बनकर तैयार हो जाते हैं।
यहाँ पर थोड़ी सी इमली की चटनी में टमाटर केचप शामिल कर दिया था और ऊपर से थोड़ी कुटी हुई लाल मिर्च डाल दी थी, तो एक टेस्टी और चटपटी चटनी बनकर तैयार हो गई है। आलू के पकोड़े के साथ कॉम्बिनेशन में बहुत ही बढ़िया लगती है ये चटनी।
बहुत ही कम खर्च में ये पकोड़े बनकर तैयार होते हैं। आपको इस पकोड़े का टेस्ट थोड़ा-थोड़ा मंचूरियन की तरह लगेगा। अक्सर हम बेसन से पकोड़े बनाते हैं तो उसमें तेल काफ़ी ज़्यादा चला जाता है, लेकिन ये मैदे के पकोड़े हैं तो इसमें अंदर तक तेल बिल्कुल भी नहीं जाता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आप ये पकोड़े बनाओगे तो घर वाले को, आपके सभी घर वालों को ये पकोड़े बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे।
तो इस रमज़ान महीने में IftarSpecial ये नए पकोड़े की रेसिपी बनाकर ज़रूर ट्राई करें। और आज की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआ में मुझे याद रखें। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।